हेलो हाई स्टूडेंट्स, तो शुरू करते हैं जीओसी के असाइनमेंट OE-2 के थ्रू। ये आपके सामने आपका पहला क्वेश्चन क्या लिखा है भैया, compare the carbon carbon bond rotation across first second and third. इस क्वेश्चन को देख के आपको ऐसा लग रहा है कि हमको यहाँ पे पाई बॉन्ड ब्रेक करते हुए रिंग करण की एरोमेटिसिटी की बात करनी होगी, तो प्रैक्टिकली हम वही काम करना चाहेंगे। ये जो डायग्राम दे रखा है, इस बॉन्ड को ऐसे ब्रेक करो कि ये एनायन और केटायन में कन्वर्ट हो जाए। इससे पता है फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा कि सिस्टम पूरी तरह से एरोमेटिक बन जाए, because this is also a six pi, this is also a two pi, ये भी एरोमेटिक वो भी एरोमेटिक। अगर आप ऐसे क्वेश्चन सेकंड ऑप्शन के लिए यूज करोगे तो सेकंड ऑप्शन के लिए बेटा आपके पास ये ऑप्शन आएगा समथिंग समथिंग समथिंग, यहाँ माइनस यहाँ प्लस, ये भी सिक्स पाई एरोमेटिक वो भी six pi aromatic, that's why ये भी एरोमेटिक। और लिटरली इन दोनों में ये ज़्यादा फेवरेबल है बिकॉज यहाँ पे सिक्स पाई तो बैलेंसिंग है, more the number of electron, more delocalization, more resonance energy, more equivalent R S, इसका मतलब सबसे इजीली ब्रेक हो सकता है। उसके बाद जो अगला है यहाँ पे I hope there is a doubt, doubt क्या होगा, एक को बचाने जाओगे दूसरा लपेटे में आएगा। रीजन क्या, अगर मैं माइनस ऊपर लिख के प्लस इधर कर दूं तो ये एरोमेटिक है तो ऊपर वाला एंटी एरोमेटिक, मतलब ये बॉन्ड ब्रेक करने को तैयार ही नहीं होगा। इसका अपोजिट भी कर सकते हो कि सर ऐसा करते हैं कि हम ऊपर प्लस कर देते हैं तो ऊपर बना लो एरोमेटिक, पर भैया नीचे आएगा एट पाई इलेक्ट्रॉन और एट पाई का मतलब क्या होता है एंटी एरोमेटिक, मतलब इस बॉन्ड को तोड़ना पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब तुरंत बॉन्ड बन जाएगा। इसका मतलब ये कि ये प्योर डबल बॉन्ड में रहने को तैयार है तो बॉन्ड लेंथ सबसे कम होगी। और पूछा क्या है, कार्बन कार्बन बॉन्ड रोटेशन, तो भाई अगर तू प्योर डबल बॉन्ड के रूप में तो तू रोटेट ही होने को तैयार नहीं, इसे लॉक कंफर्मेशन को लॉक करके रखा गया। इसका मतलब सबसे ज्यादा एनर्जी कहाँ चाहिए भैया, सबसे ज्यादा एनर्जी हमको चाहिए इस कहानी के अंदर थर्ड ऑप्शन के अंदर, क्योंकि इसके अंदर हम रोटेशन आसानी से नहीं कर पाएंगे। तो this is fundamental question of this concept. Now carbon carbon compare rotation की बात कर रहा है तो भैया सबसे पहले तो थर्ड आएगा, उसके बाद कौन आना चाहिए, फर्स्ट आना चाहिए, उसके बाद आना चाहिए सेकेंड, तो थर्ड ऑप्शन तो अपने पास है ही नहीं। वाह वेरी गुड, तो पहले आएगा थर्ड ऑप्शन, इसके बाद आएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, उसके बाद आपका आंसर आना चाहिए second. This is the answer. ठीक है, इसका मतलब ये लग रहा है कि यहाँ पे मॉडिफिकेशन होना चाहिए, थर्ड फर्स्ट और फिर ये आना चाहिए सेकेंड ऑप्शन। ओके, तो सिंपल सा फंडा है, सबसे पहले स्ट्रॉन्ग बॉन्ड को ब्रेक करना सबसे मुश्किल काम हुआ, तो पहले थर्ड आने वाला है, उसके बाद फर्स्ट आएगा क्योंकि यहाँ एरोमेटिक बन रहा है और ये सबसे ऑप्शन के में सबसे लूज इलेक्ट्रॉन, ये सबसे जल्दी चाहेगा अपने आप को एरोमेटिक फॉर्म में करने के लिए। इसका मतलब ये कि अपने पहले वाले में ही करेक्शन होने वाला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका which species is not aromatic, तो आई थिंक बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी मेरे हिसाब से। क्यों नहीं पड़ेगी? बिकॉज हमको पता है यहाँ क्या है बेटा, रिंग करंट। ये टब शेप मॉलिक्यूल याद करो, ये आपका हो गया टब शेप मॉलिक्यूल, एक से सिंपल एक टेन्यूलिन पक्का out of plane non aromatic. बेटा ये रिंग करंट की बात कर रहे हो एरोमेटिक, ये भी रिंग करंट की बात कर रहे हो aromatic, that's why your answer is this. चलिए अगला सिंपल सा क्वेश्चन देखिएगा, पूछा which species is not aromatic. तो बेटा ध्यान से देखो, ये आपका रिंग करंट फ्लो कर रहा है तो ये तो क्या हो गया बेटा एरोमेटिक। याद करिए ये आपका हो जाएगा टब शेप मॉलिक्यूल, और टब शेप मॉलिक्यूल का मतलब क्या होता है, this theme is a non aromatic. ये क्या होगा बेटा, ये रिंग करंट फ्लो कर रहा है तो एरोमेटिक, ये भी रिंग करंट फ्लो कर रहा है तो एरोमेटिक। दैट्स वाई चूंकि पूछा है not aromatic, that's why your answer is Bombay. हाँ अगर एरोमेटिक पूछा होता तो फिर आपका आंसर पलटी मार देना था, तो बहुत सिंपल सा फंडा था, रिंग करंट देख के आंसर दिया जा सकता था। अगला देखिएगा सिंपल सा फंडा, which is the following are non aromatic. तो बेटा पहली बार में देख लो यहाँ चार सिग्मा बॉन्ड और एस पी थ्री का मतलब क्या होता है, नॉन एरोमेटिक। याद करो ये रिंग करंट में मतलब एरोमेटिक, यहाँ टेन पाई इलेक्ट्रॉन एरोमेटिक, और यहाँ पे लोन पेयर है और इसके पास वेकेंट बी ऑर्बिटल है, तो this is again six pi electron, this is also aromatic. तो कुल मिला के आपके पास एक ही ऑप्शन है जिसको हम क्या बोलेंगे, नॉन एरोमेटिक, बिकॉज बीच में S P three no ring current. अगला क्वेश्चन देखिएगा, सिंपल पूछा है इसमें क्या क्या करेक्ट स्टेटमेंट है। तो भैया देखो यहाँ पे लोन पेयर है, हमें पता है रिजोनेंस हो रहा है, इसका मतलब is more stable than this of course, क्योंकि यहाँ पे केवल तीन ही अल्फा आ रहे हैं याद करो, और वहाँ रिजोनेंस आ रहा है, हम इसको जिता देंगे confirm. M E two C H is more stable than this, तो बेटा इसके पास M E two C H का मतलब आपके पास ये कार्बोटाइन, तो कितने अल्फा है, सिक्स अल्फा, और यहाँ कितने अल्फा है, दो अल्फा, पक्का कौन जीतेगा बेटा, सिक्स अल्फा, तो वो भी सही हो जाएगा, इसका ये भी सही आ रहा है। अगला ऑप्शन क्या दिया गया है, this is more stable than this, of course यहाँ क्या हो रहा है बेटा, रिजोनेंस तो जीत गया और यहाँ पे केवल दो ही अल्फा है, पक्का ये जीतेगा। अब दिस इज मोर स्टेबल, बेटा यहाँ गलती कर दी, यहाँ पंगा ले लिया, क्यों ऐसा किया, क्योंकि हमको ये अच्छी तरह से पता है कि हमारा केटायन यहाँ क्या है बोलो, परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर का मतलब ये रिजोनेंस ही नहीं कर सकता, तो उस सिचुएशन में तीन अल्फा वाला ऑर्डर पलटी मारना चाहिए, इसका मतलब अपना आंसर सिंपल ये आना चाहिए। ओके, अगला सिंपल क्वेश्चन क्या पूछा है, which carbocation is most stable. तो वैसे कहानी खत्म, पी एच थ्री लिखा हुआ तो हम सबको पता है कि भैया ये फॉस्फोरस नहीं है, क्या है बोलो, बेंजीन है। क्या है बेटा, बेंजीन, और हमें पता है बेंजीन तीनों ओर से रिजोनेंस करेगी, दैट्स वाई स्टेबल। यहाँ पे आपके पास नो अल्फा, यहाँ आपके पास में छह अल्फा, और यहाँ आपके पास में चूंकि यहाँ पाई बॉन्ड बनाना चाहिए, यस और नो, तो सिंपल रिजोनेंस है। तो आप ऑर्डर भी चेक कर सकते हो, पहले ए आएगा, फिर बी आएगा, फिर डी आएगा, फिर सी आएगा। दैट्स अ फंडा जो कि आपको यूज करना चाहिए विथ रेस्पेक्ट टू स्टेबिलिटी।
अगला क्वेश्चन दिखा हुआ कंसिडर फॉलोइंग कार्बोकैटायन, इनमें क्या एग्जांपल देखो, चारों एग्जांपल को देखोगे तो गेम सेट हो जाएगा, क्योंकि बेटा यहाँ पे आपके पास कौन सा इफेक्ट है, प्लस एम। सोचो जब भी लोन पे डोनेट करेगा तो रिजोनेंस होकर सिस्टम स्टेबल होगा, ये भी रिजोनेंस करेगा पर प्लस एम इफेक्ट नहीं है। और यहाँ कौन सा इफेक्ट है, प्लस एच यानी हाइपर कॉन्जुगेशन, और यहाँ पे तो रिजोनेंस ही नहीं हो रहा। सबसे लास्ट में दिल्ली आना चाहिए, तो सबसे लास्ट में दिल्ली, दिल्ली, सबसे लास्ट में दिल्ली, ये दो ऑप्शन में आ रहा है। सबसे आगे कौन आना चाहिए, तो सबसे आगे प्लस एम, क्योंकि हमें पता है हमने जो कार्बोकैटायन बनाया वो जब रिजोनेंस करके ऑर्थोपेरा पे जाने की कोशिश करेगा तो क्या आपको लगता है कि इसका लोन पेयर उसको हेल्प करेगा बिकॉज ऑफ रिजोनेंस? तो ए जीतना चाहिए। दैट्स व्हाई सिंपल सा आंसर, बहुत सिंपल फंडा है, केटान को जो स्टेबल करेगा वही रेट को फास्ट बनाएगा, तो ऑफकोर्स प्लस एम इफेक्ट ज़्यादा डोमिनेंट हो जाएगा। हेलो, या अगला एग्जाम्पल देखिएगा, क्या पूछा आपसे बेटा, correct order of carbocation stability. क्या आपको लगता है कि ये आपका प्लस एम इफेक्ट है क्योंकि लोन पे डोनेट करेगा? ये भी प्लस एम इफेक्ट है, पर याद करो साथ में एक फंडा और यूज करो, ये है लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव, और हम ये जानते हैं कि जो इलेक्ट्रोनेगेटिव कम होता है उसकी डोनेट करने की पावर ज़्यादा होती है, तो भाई ये ज़्यादा अच्छी एफिशिएंसी से देगा। इसके पास सिंपल तीन अल्फा और यहाँ पर इंडक्टिव ही है क्योंकि जीरो अल्फा है, तो इंडक्टिव और हाइपर में हमें पता है कौन जीतेगा भैया, हाइपर कॉन्जुगेशन। इस हिसाब से सबसे पहले टू आना चाहिए, फिर गेम सेट हो, तो सबसे स्ट्रॉन्ग होना चाहिए टू। आई थिंक, आई थिंक ये रहा आपका टू, इधर भी आपका टू। आगे देखते हैं पीछे कौन आना चाहिए, सबसे लास्ट में आना चाहिए था इस कहानी के अंदर टू वन टू वन थ्री फोर। तो कंफर्म आपका आंसर इस कहानी के लिए दिल्ली आना चाहिए, दिमाग लाने की जरूरत ही नहीं है। दिस इज द थीम, क्योंकि हम पहले बोलेंगे इन दो में प्लस एम है, यहाँ प्लस एम है, यहाँ थ्री अल्फा है, यहाँ जीरो अल्फा, और जो दो प्लस एम है तो उसमें फंडा यूज करो, जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा उसकी डोनेट करने की पावर ज्यादा होगी। अगला जो क्वेश्चन स्क्रीन पर दे रखा है, क्या दे रखा है, arrange the following carbocation in the increasing order of stability. देखो बेटा, क्या आपको लगता है कि यहाँ जब आप हाइपर कॉन्जुगेशन करोगे, बिकॉज जब यहाँ केटान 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 बनेगा तो आपके पास यहाँ थ्री अल्फा होंगे, जब केटान को यहाँ लेके आओगे तो गंदा फंसोगे, यहाँ पे माइनस एम है, दो similar charge, adjacent position, highly unstable. अब जब तुम यही केटान को यहाँ लेके आओगे तो बच्चा लेगा सर यहाँ भी तो पॉजिटिव, पर प्रॉब्लम क्या है, इसके चक्कर में ये ग्रुप हो गया out of plane. Out of plane का मतलब समझते हो, ये अगर स्फेरिकल कंडीशन, ये एस पी थ्री है तो बेटा ये अपने आप को आउट ऑफ प्लेन कर लेगा। आउट ऑफ प्लेन का मतलब समथिंग लाइक दिस, इसका मतलब रिजोनेंस हो गया खत्म। आउट ऑफ प्लेन होते रिजोनेंस नहीं हो सकता, फिर केवल इंडक्टिव लगेगा। तो प्रैक्टिकली यहाँ केवल माइनस आई ही लगेगा क्योंकि आप ये परपेंडिकुलर हो गए। तो सबसे स्टेबल तो फर्स्ट आना चाहिए, फर्स्ट के बाद थर्ड और सेकेंड में थर्ड आना चाहिए। तो फर्स्ट के बाद थर्ड, आई थिंक फर्स्ट के बाद third, that's why I hope your answer is Bombay. Okay, तो बहुत सिंपल सा फंडा है, इतना सा कंसेप्ट देखो कि जो रिजोनेंस करे, जो हेल्प करे वो स्टेबल, और जो हेल्प ना करे वो टांग खींचे वो अनस्टेबल, सिंपल।
देखिए बेटा अगला जो क्वेश्चन सामने दे रखा है, identify the most stable anion. तो क्या आपको लगता है जब रिजोनेंस करोगे तो यहाँ पर क्या होगा, दिमाग लगाओ, जब रिजोनेंस करोगे तो यहाँ माइनस और इनके बीच क्या होगा, इलेक्ट्रॉन रिपल्शन। जब आप यहाँ रिजोनेंस करोगे तो क्या होगा, रिजोनेंस करोगे तो आपके पास समथिंग लाइक दिस यहाँ पर बनेगा और ये सबसे stable because negative charge prefer on most electronegative. यहाँ जब करोगे तो कार्बन टू कार्बन और यहाँ जब करोगे तो आगे भी रिजोनेंस, तो सबसे स्टेबल वैसे भी कार्बन टू कार्बन है। सबसे पहले कौन जीतेगा, जो कार्बन टू ऑक्सीजन जाएगा। अगर आप कार्बन से कार्बन जाते हो या कार्बन से कार्बन होते हो फिर कार्बन जाते हो, बट शूट रूल फिक्स है, ये मत बोलना कि सर जहाँ ज़्यादा जा रहा है चार्ज वहाँ ज़्यादा स्टेबल, नहीं बेटा, एक ही चलेगा, सौ सुनार की एक लोहार की। अगर एनायन ज़्यादा स्टेबल है तो बस उसको जिता देना, यानी जिसकी न्यूक्लियस में ज़्यादा पावर होगी वो गेम को खेलेगा। ओके, अगला जो क्वेश्चन है थोड़ा सा हैवी क्वेश्चन है, हर जगह पर अलग ऑर्डर याद रखना है, करेक्ट ऑर्डर। तो भैया देखो ये तो सेवन इक्विवेलेंट आर एस है, यहाँ पे बस यहाँ गलती कर दी, रिजोनेंस स्टेबल है ये पहले आना चाहिए था, इसका मतलब यहाँ गड़बड़ कर दी है। ये आपको पता ही है ट्रांस सिस और आइसो, आइसो वाला पहले जाना चाहिए था, बिकॉज आइसो में जब आप हाइपर कॉन्जुगेशन करते हो तो वन डी एनायन बनता है, याद करो, जबकि यहाँ हाइपर जब करोगे तो आपको बताया था यहाँ जो एनायन बनेगा वो टू डी, तो आइसो पहले आना चाहिए। रटा हुआ क्वेश्चन है आइसो ट्रांस सिस, ये फंडा पता होना चाहिए, तो यहाँ भी गड़बड़ कर रखी है। इस कहानी में बात की जाए तो भाई अगर माइनस और बीच में एस पी थ्री आ गया तो गेम खत्म, रिजोनेंस खत्म। जब रिजोनेंस खत्म तो एनोड का इफेक्ट कैसे हो सकता है? हम पहले प्रेफरेंस क्या देंगे भैया, पहले रिजोनेंस मतलब ये पीछे की ओर आना चाहिए, तो यहाँ भी गड़बड़ है। यहाँ देख लेते हैं, यहाँ रिजोनेंस हो रहा है तो बोलो रिजोनेंस प्लस सिक्स अल्फा, यहाँ सिंपल रिजोनेंस हो रहा है, यहाँ पर तीन अल्फा और यहाँ पर परपेंडिकुलर, तो पक्का आपका आंसर क्या आना चाहिए, सिंपल दिल्ली आना चाहिए, बिकॉज हम हर बार रिजोनेंस करके स्टेबल होना चाहेंगे। अगर रिजोनेंस कर रहे हैं तो सिस्टम हाइपर से तो फेवरेबल होना चाहिए ना बेटा, सिंपल। अगला देखिएगा, सिंपल पूछे तो following C H bond participate in hyper conjugation. बेटा याद करो जो एल्कीन आपको मेंशन की गई है उस एल्कीन पर मत देखो, उसके पड़ोसी, इसको अल्फा कार्बन बोलते हैं, याद करो। तो इधर वाली लोकेशन पे चेक करो कितने एच अवेलेबल। तो भैया लोकेशन एल्कीन का ये रहा तुम्हारा अल्फा, ये एल्कीन मत देखना, इसका पड़ोसी तो ये रहा तुम्हारा अल्फा, उसको मत देखो। तो क्या आना चाहिए बेटा, फर्स्ट एंड फोर्थ, देखो आपका आंसर सिंपल, कुछ मत देखो, केवल अल्फा देखो, गेम सेट हो जाएगा। ओके, अगला जो क्वेश्चन है वो सिंपल सा फंडा है, क्या पूछा है, rank the following alkene in decreasing order of the heat of combustion. ध्यान से देखो बेटा, पहले चेक करते हैं स्टेबिलिटी ऑर्डर, क्योंकि स्टेबल के बाद का गेम खेल पाओगे।
तो स्टेबल का ऑर्डर क्या है? तो भैया हमको अच्छे से पता है इसके पास केवल दो अल्फा है। अगर आप यहाँ पे बात करना चाहते हो तो ध्यान से देखो, आपके पास यहाँ पर एच और हम जब यहाँ पे या यहाँ पे हाइपर कंजुगेशन करने की कोशिश करेंगे तो हमने ये बात आपको शायद सिखाई थी कि इस समय अगर आपने ऐसा किया तो यहाँ बनेगा वन डिग्री एनायन, और अगर इसकी जगह आपने ट्रांस वाले में हाइपर करने की कोशिश करी तो आप जब हाइपर करोगे तो उस सिचुएशन में आपको यहाँ पे मिलेगा वन डिग्री की जगह टू डिग्री एनायन। तो प्रैक्टिकली हम इस फंडे को यूज़ करना चाहेंगे कि जब हम इसमें हाइपर करने की कोशिश करते हैं तो कुछ समय के लिए यहाँ टू डिग्री बनाएंगे, और अगर इस फॉर्म में अवेलेबल हो तो हाइपर तो कर ही लोगे, पर हाइपर करने के चक्कर में एनायन तो बनेगा ही बनेगा, प्लस साथ में इनके बीच पहले से वॉन्डरवॉल रिपल्शन हो रहा है। बट इन सब के पास कितने अल्फा हैं बेटा? Six alpha. अब चूंकि आपसे पूछा हीट ऑफ कंबशन, और वो हमेशा पाई बॉन्ड के बाद स्टेबिलिटी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो अगर स्टेबल का ऑर्डर सब जानते हैं, पहले आइसो आता है, फिर ट्रांस आता है, फिर सिस आता है, फिर वन ब्यूटीन आती है, तो बताओ हीट ऑफ कंबशन का ऑर्डर पलट दे। पलटने का मतलब ये कि अगर स्टेबिलिटी का ऑर्डर आइसो, ट्रांस, सिस और वन ब्यूटीन है तो भैया ऑर्डर को पलटना सीखो। पलटने का मतलब रिवर्स मारी है, तो भैया सबसे अनस्टेबल तो होना चाहिए, सबसे ज्यादा हीट ऑफ कंबशन फर्स्ट का होना चाहिए। लकीली फर्स्ट ऑप्शन ये रहा, और सबसे स्टेबल कौन है बेटा? सेकेंड। सेकेंड सबसे लास्ट में लकीली आ ही रहा है। फिर सिस और ट्रांस में पहले कौन जीतेगा? तो भैया अनस्टेबल में तो पहले सिस आता है, इसका मतलब फोर्थ आएगा, फिर third. That's why we can say कि हीट ऑफ कंबशन का ऑर्डर आपको पूछा जाए तो आपका आंसर क्या आना चाहिए? दिल्ली। अगला जो क्वेश्चन स्क्रीन में सामने दे रखा है, क्या पूछा है बेटा? Steric inhibition और रेजोनेंस टेक प्लेस। इसमें से कौन स्टेरिक, स्टेरिक इनहिबिशन और रेजोनेंस का मतलब जो भाई प्लेन था, जो रेजोनेंस कर सकता था, क्या आपको लगता है कि वो स्टेरिक क्राउडिंग होने से, स्टेरिक क्राउडिंग होने से परपेंडिकुलर चला जाएगा? पर ये शर्त ध्यान रखना, उसके लिए वो एस पी टू होना भी चाहिए। तो ये तो आउट ऑफ प्लेन चला गया, ये छोटा मोटा चुन्नू ग्रुप नहीं जाएगा। एस ओ थ्री एच पहले से एस पी थ्री स्फेरिकल है तो ये भी नहीं जाएगा। कुछ बच्चे बाय मिस्टेक ये समझ जाते हैं कि आउट ऑफ प्लेन जाएगा, पर भाई जो पूरा एस पी थ्री वो पूरा पहले से स्फेरिकल है, स्फेरिकल कभी आउट ऑफ प्लेन नहीं जाते, वो अपनी एक्सिस पे घूमते रहते हैं, पर वो स्फेरिकल होने से आउट ऑफ प्लेन जा ही नहीं सकते। तो फिर बचा क्या ऑप्शन? ये तो ऑप्शन ही नहीं है क्योंकि इनके आसपास तो स्टेरिक क्राउडिंग है ही नहीं। तो भैया केवल एक ऐसा ऑप्शन दिख रहा है जिसमें आप ये आंसर चेक कर सकते हो। स्टेरिक इनहिबिशन का मतलब स्टेरिक क्राउडिंग से सिस्टम को आउट ऑफ प्लेन जाना है, इतना सा फंडा ध्यान रखना।
अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या पूछा है, CC and double bond length are unequal. बेटा हम सब जानते हैं कि अगर हम बेंजीन की बात करें तो बेंजीन के जो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं वो क्या होते हैं बच्चे, डीलोकलाइज होते हैं। और हमको पता है डीलोकलाइज होने पर इन सबकी बॉन्ड लेंथ सेम हो जाती है 1.39 एंगस्ट्रॉम, 1.39 एंगस्ट्रॉम, 1.39 एंगस्ट्रॉम। पर जब यही काम आप 1,3 ब्यूटाडाइन के साथ करते हो तो पंगा हो जाएगा। क्या होगा, 1,3 ब्यूटाडाइन का रिएक्शन करोगे तो बेटा इसमें पार्शियल इलेक्ट्रॉन तो आएंगे बट ये इक्विवेलेंट आर एस फॉर्म में तो आना नहीं है। इसका मतलब ये कि इसकी बॉन्ड लेंथ कंपेरेटिवली थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए और इसकी बॉन्ड लेंथ थोड़ी कम होनी चाहिए, यानी बी में वेरिएशन आने वाला है। साइक्लोहेक्साडाइन, वहाँ भी ये फंडा होगा। ये बताता है कि ये इक्विवेलेंट आर एस हैं पर इसके अंदर इक्विवेलेंट आर एस नहीं है। लोग गलती से समझते हैं, बाय मिस्टेक ये समझते हैं कि वो इधर जाए या इधर जाए, नहीं बेटा गड़बड़ होती है, वो नॉन इक्विवेलेंट में काउंट होगा बिकॉज आप करंट फ्लो नहीं कर सकते। आप में से बहुत लोग ये समझते हैं कि यार यहाँ पॉजिटिव बना दो, यहाँ नेगेटिव बना दो, या इसका उल्टा करके यहाँ पे नेगेटिव बना दो, यहाँ पॉजिटिव बना दो। अगर इस तरह से बनाया होता वास्तव में तो फिर बॉन्ड लेंथ में वेरिएशन नहीं आना चाहिए था, बॉन्ड लेंथ सबकी सेम होनी चाहिए थी। पर याद करो इनकी बॉन्ड लेंथ सेम नहीं होती, जैसे वेरी फंडामेंटल क्वेश्चन। रेजोनेंस कर लोगे पर याद रखना डबल डबल रहेगा, सिंगल सिंगल रहेगा, तो सिंगल में डबल करेक्टर होने से कम तो होगा पर बहुत कम नहीं होने वाला। इसकी बॉन्ड लेंथ हमेशा इसकी बॉन्ड लेंथ से ज़्यादा ही होनी है। ये फंडा ध्यान रखना, ये प्रूव करता है कि यहाँ पर इक्विवेलेंट आर एस नहीं है। बाय मिस्टेक हम ऐसा बोल देते कि ये इक्विवेलेंट आर एस नहीं बेटा, नॉन पोलर बॉन्ड है पर इनके अंदर इक्विवेलेंट आर एस नहीं आने वाली। कॉमन सेंस है, जब रिजोनेंस करोगे तो ये स्टेबल आर एस तो नहीं है। जो स्टेबल आर एस होती है उसका कंट्रीब्यूशन हमेशा ज़्यादा होता है, इसलिए इसी का ऑर्डर एक्सेप्ट करना पड़ेगा। ऐसा का ऐसा दिल्ली के साथ भी होगा, जो हमें ऐसा लगता है कि they are the equivalent R S, पर आप शायद भूल रहे हो कि जब आप इसकी आर एस बनाते हो तो याद करो इसकी तीन आर एस बनाई जाएंगी। तीन आर एस का मतलब ये कि आपके पास दो ऑप्शन अवेलेबल होंगे और आप इस कहानी की जो तीन आर एस क्रिएट करोगे उस कहानी के हिसाब से हमको यहाँ पे मूवमेंट करना है। अब जब आप मूवमेंट करोगे तो इसकी जो आर एस आपने बनाई है उस आर एस को जब कंपेयर करोगे तो समझ में आएगा कि यहाँ वेरिएशन है। कैसे, यहाँ अभी डबल बॉन्ड है, यहाँ सिंगल बॉन्ड है, यहाँ डबल बॉन्ड है। इसका जब एवरेज निकालोगे तो इसका वेरिएशन आएगा 2 पाई डिवाइड बाय 3। पर अगर आप इसकी जगह किसी और लोकेशन से एवरेज निकालो, जैसे कि यहाँ निकालो, यहाँ डबल, यहाँ सिंगल, यहाँ सिंगल, इसका मतलब इसका जो एवरेज आएगा वो होगा 1 पाई डिवाइड बाय 3। अगर आपको गोन ये पॉइंट पता है तो इसका फंडा आएगा एक पाई कितनों के बीच है, 3 के बीच, और यहाँ क्या है 2 पाई कितनों के बीच है, 3 के बीच। इसका मतलब इसकी बॉन्ड लेंथ, इसकी बॉन्ड लेंथ यहाँ पे होनी चाहिए कम। इसका बहुत ही फंडामेंटल क्वेश्चन है कि भैया इसकी बॉन्ड लेंथ कम है तो इसका मतलब बाकी की बॉन्ड लेंथ क्या है बोलो ज्यादा। That's why your answer is about the Bombay, Calcutta and Delhi. Okay, अगला सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया आपकी स्क्रीन के ऊपर, which of the following is the correct order of bond length. तो भैया देखो सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड और यहाँ सी बी और यहाँ एन, हमें पता है एन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, इसका मतलब सिंपल सा फंडा आएगा। अब यहाँ देखा C bond N, C bond और सी बॉन्ड सी, तो भैया यहाँ पंगा ले लिया, ये आगे आना चाहिए था, ऐसे गलती हो रही है इस कहानी के अंदर। C bond C, C bond N, C bond और यस, ये सही बात, बिकॉज ऑक्सीजन 3.5 का है, एन वाला 3 का है, तो ये वाला 2.5 का है। जितनी इलेक्ट्रॉनिटी बढ़ेगी उतनी बॉन्ड लेंथ कम होनी चाहिए, तो वो भी सही है। यहाँ पता ही है सिंगल, डबल, ट्रिपल और C H bond, of course C bond C और सी बॉन्ड एच में थोड़ा बॉन्ड लेंथ का वेरिएशन आता है इस कहानी के अंदर। तो पूछा क्या है भैया करेक्ट ऑर्डर, तो ऑफकोर्स यहाँ पे सही ऑप्शन आने वाला है, क्योंकि हमें पता है इस कहानी के हिसाब से correct order of bond length में आपका ऑप्शन आना चाहिए ए सी एन डी। ओके, क्योंकि ये फंडामेंटल क्वेश्चन है, थोड़ा ढंग का क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। ओके, देखिए बेटा सिंपल पूछा carbon oxygen bond are of equal length of acetate ion. तो देखो बेटा सिंपल सा फंडा है, अगर आपके पास एसिटेट आयन है तो हमको पता है कि यहाँ पर इक्विवेलेंट आर एस होती हैं, वो इक्विवेलेंट आर एस होती हैं, इसका मतलब ये कि यहाँ पे दोनों की बॉन्ड लेंथ क्या होनी चाहिए बेटा, इक्वल होनी चाहिए, सही बात है। Resonance structure of acetate ion are equivalent, वो भी सही बात लग रही है। Carbon oxygen bond are unequal in formate ion, गलत बात है, क्योंकि बेटा ये तो ए और बी सेम हो गया। अब फॉर्मेट आयन के लिए भी तो सेम कंसेप्ट लगेगा कि जब रिजोनेंस होगा तो इनकी भी bond length L one L two दोनों सेम ही होनी चाहिए। Resonance structure of formate ion are equivalent, तो सही बात है, इसलिए टाइम पास क्वेश्चन है मेरे हिसाब से। तो सिक्का हो गया एसिटेट आयन के लिए क्योंकि इक्विवेलेंट आर एस होती है, और ऑफकोर्स जो एसिटेट आयन का रीजन है वही फॉर्मेट। हाँ, इसमें अगर यहाँ फॉर्मिक एसिड एसिडिक एसिड होता तो जरूर बोल सकते थे कि उनकी बॉन्ड लेंथ अनइक्वल होती है, क्योंकि उनमें इक्विवेलेंट आर एस नहीं बनती है। देखो सिंपल सा मैच कॉलम दे रखा है, हम ये अच्छी तरह से जानते हैं कि कोई पूछे minus R plus R plus I minus है, तो भैया इस पूरी कहानी के अंदर हम ये चेक कर सकते हैं कि ये आपका माइनस आई है, ये आपका प्लस आई है, ये आपका माइनस आई है, ये आपका माइनस आई है। रीजन बहुत सिंपल सा है, प्लस एक ऑर्डर पता है ना, C H two minus N H minus O minus C O minus three two one D methyl T D H. पूरा ऑर्डर याद ना हो, माइनस एक कोई बात नहीं, प्लस है तो पता है ना, तो प्लस आई के नाम पे एक ही आएगा। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि इसी का ऑप्शन आर आना है, बाकी सबका ऑप्शन क्या आएगा बोलो एस एस एस। अब बात करते हैं प्लस आर या माइनस आर, तो बहुत सिंपल सा फंडा है। अगर आप पाई बॉन्ड लेके बैठे हो और पाई बॉन्ड पर कोई ऐसा एटम अवेलेबल हो जो पॉजिटिव लेके बैठा हो या पार्शियल पॉजिटिव लेके रखा हो, तो उसे क्या बोलेंगे, माइनस ए माइनस आर। और अगर कोई ऐसा एटम आप लेके बैठे हो जिसके पास लोन पेयर अवेलेबल हो या नेगेटिव चार्ज हो, तो उसे क्या कहेंगे, प्लस एम या प्लस का, क्योंकि वो डोनर होगा। तो बस पहला एटम देख लो, बेवकूफ़ मत बनना, एन ओ टू ऐसे लोन पेयर वाला नहीं होता, वो पहले उधार दे चुका है तो वो प्लस चार्ज होता है। अगर आपके पास प्लस चार्ज है इसका मतलब आप माइनस आर ऑप्शन के रूप में आओगे। अगर O minus is donor option है तो बेटा ये प्लस आर के रूप में आएगा। अगर लोन पेयर है तो ये प्लस आर के रूप में आएगा। कार्बन पे डेल्टा पॉजिटिव चार्ज, पहला एटम बस ध्यान दो, पहला पी आर या पहला atom, that's very important for resonance. तो अगर आपके पास डेल्टा पॉजिटिव चार्ज है तो भैया पक्का वो माइनस आर के रूप में आएगा। तो सिंपल सा फंडा है, अगर रेजोनेंस देखना है तो आप पहले एटम पे स्पेशली ध्यान दो, उसके पास लोन पेयर है या नहीं है, उसके पास पॉजिटिव है या एनायन है। अगर पार्शियल पॉजिटिव या फुल फ्लेज पॉजिटिव है उसे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग यानी माइनस आर बोलते हैं। सिंपल फंडा, फंडामेंटल। देखो बेटा मस्त क्वेश्चन है, गलती से आपके असाइनमेंट में इसका आंसर नहीं है, इसलिए आप इसको स्पेशली देख लीजिएगा। क्या लिखा है एनओ। पहले तो आप ये सीखिए कि अगर एनओ अभी पढ़ाया था अपन ने, बात भी कहती कि अगर लोन पेयर है तो देगा और डेल्टा पॉजिटिव है तो लेगा। इसका मतलब ये प्लस एम बी है और माइनस एम बी, दोनों नेचर साथ साथ चलेंगे। ओके, और हमें पता है कि इस पूरी कहानी में, अच्छा इंडक्टिव के नाम पे हमको पता है कि ये प्लस आई है, तो बाकी तीन तो क्या है बोलो, माइनस आई, तो ये भी माइनस आई, ये भी माइनस आई, ये भी माइनस आई, ये कौन था बेटा, प्लस आई। इसको देख के हम समझ सकते हैं कि सबका आंसर इसको छोड़ के एस तो आना ही है। अब बात करते हैं प्लस एच जो कि हाइपर कॉन्जुगेशन में आता है, इन तीनों में केवल प्लस एच इसी का आ रहा है, इसका मतलब ये आपका आर ऑप्शन भी आएगा ही आएगा। अब बात करते हैं एम्फोटेरिक की, तो भैया अभी बताया था इसके पास लोन पेयर भी और प्लस एम माइनस एम है, इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि ए का आंसर क्या आना चाहिए बेटा, पी भी आना चाहिए, क्यू भी आना चाहिए, एस भी आना चाहिए। क्योंकि एस पी थ्री है तो ओनली रिजोनेंस होता है इसमें, तो हाइपर, अ, रिजोनेंस तो होता ही नहीं, केवल हाइपर ही होगा। इसका मतलब इसका आंसर केवल आर ही आना चाहिए। इसके पास पहला एटम लोन पेयर दे रहा है तो देने वाला प्लस एम होता है, इसका मतलब पी भी आएगा और एस भी आएगा। और पहले एटम के ऊपर डेल्टा पॉजिटिव। बाकी की बात मत करना कि सर दूर पहला एटम, मैं बार बार बोलता हूँ रिजोनेंस का मतलब आपका पहला एटम आपको देखना चाहिए। तो अगर आपका फर्स्ट एटम आपके सामने अवेलेबल है तो गेम सेट है। अगर यहाँ डेल्टा पॉजिटिव है इसका मतलब ये ओनली माइनस एम यानी आपका ऑप्शन ये आ रहा है। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि अगर आप आंसर की के हिसाब से बात करें तो पहला ऑप्शन ध्यान रखिएगा, पहला क्या आएगा बेटा, पी क्यू एस। सेकेंड वाले का क्या आना चाहिए बेटा, आर आना चाहिए। उससे अगले वाले का क्या आना चाहिए, पी एस आना चाहिए। और उससे अगले वाले का क्या आना चाहिए, क्यू एस आना चाहिए। तो ये आपका एक फंडामेंटल क्वेश्चन पहले से तैयार है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिएगा, बेसिक फंडामेंटल पूछा है बेटा, group donate electron withdrawing but does not donate withdrawn by resonance. Group donate electron inductively, inductively electron they but does not donate withdraw by resonance. इसका मतलब कोई चीज क्यों नहीं देगा तो भैया वो एस पी थ्री होना चाहिए। इसका आंसर केवल एक ही ऑप्शन है, क्योंकि हमें पता है ये रहा आपका एस पी थ्री, बाकी तो रिजोनेंस करने वाली कंडीशन है, ये आपका माइनस आई में चला जाएगा। Group withdraw electron inductively but does not donate withdraw by resonance. Group withdraw electron inductively, withdraw कर रहा है, इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, बट रिजोनेंस ना करे, पक्का ये ऑप्शन एस होगा, क्योंकि आपको भी बताया था हमारे पास क्या ऑप्शन आने चाहिए बेटा, अमोनियम आयन के रूप में आना चाहिए। अगला क्या पूछा है, group withdraw electron inductively but donate by resonance. Yes, donate वो करेगा जिसके पास लोन पेयर होंगे, इसका मतलब लोन पेयर ऑक्सीजन के पास भी है और इस एन एच टू के पास भी है। बेवकूफ मत बनना, ये डेटिव बॉन्ड वाला होता है, इसलिए आपका आंसर क्या आएगा, पी एन टी। पर जब group withdraw electron inductively withdraw by resonance, यानी इंडक्टिव से भी खींचे और रिजोनेंस से भी खींचे, ऐसा एग्जांपल एक ही है एन ओ टू के रूप में, क्योंकि हम सब जानते हैं एन ओ टू देख के बेवकूफ मत बनना, यहाँ नेगेटिव यहाँ पॉजिटिव है, तो इंडक्टिव से भी खींचेगा और रिजोनेंस से भी खींचेगा। तो बेसिक फंडामेंटल है, याद करो ओ एच या एन एच टू के लिए फंडा होता है माइनस आई पर प्लस एम। अगर एल्काइल ग्रुप है तो पक्का वो प्लस एच और प्लस आई आएगा, और अमोनियम आयन है तो समझ के रखना कि वो स्ट्रॉन्ग माइनस आई में जाएगा। ये कुछ फंडामेंटल जो आपको ध्यान रखने चाहिए। अगला देखिए बेटा, सिंपल सा फंडा पूछा है, aromatic, non aromatic, anti aromatic and cyclic structure. Luckily cyclic तो सब ऐसे ही दिख रहे हैं, तो आई होप ऐसे ही दिख जाएगा कि आपका answer A S S, A S S तो आना ही है, टाइम पास हो रहा है। अब बचा तीन जो फंडा एरो, नॉन और एंटी, उसको ऐसे चेक कर लो। अगर बीच में एस पी थ्री आ जाए तो भैया वो नॉन कहलाता है, और नॉन के लिए क्या ऑप्शन आएगा, क्यू। अगर साइक्लिक सरकमफ्रेंस की बात की जाएगी, एरोमेटिक की बात की जाएगी, तो ये कौन है बोलो, पी। यहाँ भी सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर टेन पाई थे, तो ये भी क्या हो जाएगा एरोमेटिक होने पर पी। और ये फंडा फोर पाई इलेक्ट्रॉन की बात हो रही है, फोर पाई क्या हो जाता है बेटा, एंटी एरोमेटिक, इसका मतलब ये हो जाना चाहिए आपका आर ऑप्शन। तो सिंपल फंडा, करंट फ्लो करो, देख लो, ध्यान रखना बीच में एस बी, बीच में एक भी एस पी थ्री आ जाए तो उसे नॉन एरोमेटिक बोलते हैं। अगर रिंग करंट फ्लो हो रहा है तो या तो एरो होगा या एंटी। फोर पाई, एट पाई, ट्वेल्व पाई को एंटी बोलना और टू पाई, सिक्स पाई और टेन पाई को एरोमेटिक बोलना। सिंपल फंडा, आराम से आंसर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्या फंडा दे रखा है? C O T C O T bond length A and B. तो भाई देखो ध्यान से, ये इफेक्टिव रिजोनेंस करेगा। अब ध्यान से देखो, ये करेगा 50 50, 50 50 का मतलब 50 इधर 50 उधर। तो सोचो कहाँ ज़्यादा रिजोनेंस हो रहा है, इसका मतलब यहाँ 100% यानी मोर रिजोनेंस हो रहा है। अब ये रूल होता है मोर रिजोनेंस मोर चेंजेस, तो जिसमें रिजोनेंस ज़्यादा होगा उसमें चेंजेस भी तो ज़्यादा होंगे ना। तो इतना सा फंडा यूज कर लो, more resonance more changes, game तुम्हारे सेट है। इसमें रिजोनेंस ज़्यादा, इसका मतलब ये डबल से सिंगल ज़्यादा होगा, तो बेटा यहाँ पे पंगा ले लिया, तो ऑर्डर ये आना चाहिए था। More is the double bond character, less is the bond length. Of course सीधी सी बात है, जिसके अंदर डबल बॉन्ड कैरेक्टर ज़्यादा होंगे उसकी बॉन्ड लेंथ कम होती जाएगी। पर पहला स्टेटमेंट ही गलत है, इसका मतलब पक्का आपका आंसर दिल्ली आना चाहिए। कॉमन सी बात है, अगर आप टारगेट एक पे रखोगे तो ज़्यादा इफेक्टिव रिजोनेंस करोगे, अगर टारगेट दो होंगे तो 50 इधर 50 इधर के चक्कर में ना ये कंप्लीट होगा ना वो कंप्लीट होगा, दोनों के चक्कर में कोई एक इंडिविजुअल टारगेट कम हो जाएगा तो एफिशिएंसी कम आएगी। सिंपल। अगला जो पैसेज क्वेश्चन है तो टाइम पास है, पूछा सिंपल सा है, decreasing order of the stability of the resonating structure. अब ध्यान से देखो, यहाँ भी एक पाई बॉन्ड है, पर हमें पता है पाई बॉन्ड के साथ ये न्यूट्रल है, यहाँ भी पाई बॉन्ड है, यहाँ भी पाई बॉन्ड है, पर यहाँ पर सबका ऑक्टेट कंप्लीट है। ध्यान से देखो, यहाँ पे गलती से पहले का ऑक्टेट इनकम्प्लीट और बाकी का ऑक्टेट कंप्लीट। अब रूल कहता है मोर, सबसे पहले ऑक्टेट कंप्लीट न्यूट्रलाइज होनी चाहिए, more number of pi bond, तो पाई बॉन्ड सेम है, न्यूट्रल पहले जीतेगा। फिर अगला आता है octet complete of each atom is highly stable R S, तो भैया सी सेकंड जीत जाएगा, थर्ड वाले का तो ऑक्टेट इनकम्प्लीट। अच्छा कुछ को पता है सर ये ऑक्टेट इनकम्प्लीट क्या होता है, तो दिमाग लगाओ, जब तुम प्लस रखोगे तो बेटा यहाँ पे तीन ही कोवेलेंट बॉन्ड है, और रूल कहता है जब कोवेलेंट बॉन्ड तीन हो कार्बन के अंदर, क्योंकि कार्बन में लोन पेयर तो होता नहीं है, तीन बॉन्ड, हर बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन, तो टोटल कितने हो गए बेटा, दो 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 मिलके छह कर दे कि तीन इंटू दो इलेक्ट्रॉन छह इलेक्ट्रॉन हो गए, तो ये छह इलेक्ट्रॉन होगा, तो भैया छह इलेक्ट्रॉन का मतलब तो तुम सर्वाइव नहीं करोगे, हाईली अनस्टेबल हो जाओगे। तो आपका सीधा आंसर वन टू थ्री, खट से आंसर, सिंपल रिजोनेंस देखो आंसर आ जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन सिंपल सा पूछा गया है, P S C S two. भैया आपको बता दूं कि जब आप ये कहानी करते हो और C S two plus create करते हो तो यार इसमें इतने बेंजीन के रिंग के पाई बॉन्ड है तो बहुत सारा रिजोनेंस होगा, और हमको पता है कि यहाँ जो पॉजिटिव बनेगा वो केवल दूसरी जगह ही जा पाएगा, तो इसकी केवल दो ही आर एस बनेगी। यहाँ चार्ज ऑर्थो पे भी आएगा, पेरा पे भी आएगा, ऑर्थो पे भी आएगा, तो जितना इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट ज़्यादा होगा उतनी स्टेबिलिटी बढ़ेगी, क्योंकि सब जगह चार्ज कार्बन कार्बन ही है। तो प्रैक्टिकली हम बोल सकते हैं कि ए का रिजोनेंस पावर बी से कहीं गुना ज़्यादा आना चाहिए।
सिंपल सा क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है, पैसेज के साथ में दिया हुआ, which of the following pair represent the resonance. याद करो रेजोनेंस की कुछ फंडामेंटल कंडीशन होती है, जैसे रिजोनेंस करते समय पी ऑर्बिटल पैरेलल होना चाहिए, पी ऑर्बिटल कंटिन्यूस होना चाहिए, एटम डू नॉट शिफ्ट होना चाहिए, जो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। ध्यान से देखो, इस समय यहाँ ओ एस था, अचानक वो गलत बात है, यहाँ ओ से ओ एच बना, ये गलत बात है। अगर ओ एच था और यहाँ पाई बॉन्ड था, पर यहाँ सी पर कुछ नहीं था एच की जैसा, या एच, एटम शिफ्ट हो जाए समझ जाओ रिजोनेंस नहीं है, क्योंकि वो रिएक्शन है। पर जब तुम ये कहानी करोगे तो पक्का रिजोनेंस काउंट होगा, क्योंकि रूल बहुत सिंपल सा है, during resonance atom do not shift. आपके इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट कर सकते हो, पर अगर आपने एटम का मूवमेंट किया तो समझ जाना वो रिजोनेंस ना होके रिएक्शन हो जाएगी। That's answer is B. अगला क्या पूछा है भैया, इसमें कौन सबसे स्टेबल होगा? तो भैया इसके पास कोई जीरो अल्फा, इसके पास तीन और तीन छः अल्फा, इसके पास केवल तीन अल्फा, इसके पास तीन तीन तीन, कितने अल्फा? नो अल्फा। रूल कहता है जिसके पास अल्फा ज़्यादा वो उसे जिता दो, तो फंडामेंटल है अपन का आंसर ये आने वाला है मोर अल्फा मोर स्टेबिलिटी। अगला थीम देखो, पहले वाले में कितने अल्फा हैं? दो अल्फा। उससे अगले में कितने अल्फा? केटान के पास कितने अल्फा है? चार अल्फा। उससे अगले में कितने बेटा? दो दो और तीन, यानी सात अल्फा। इस वाले के पास कितने? दो तीन और एक, छह अल्फा। रूल क्या कहता है, सबसे स्टेबल कार्बोकैटायन कौन सा है? तो देखो जिसके पास अल्फा सबसे ज्यादा वो पहले जीत जाएगा, मोर अल्फा वाले को जीता तो गेम सेट हो जाएगा। देख भाई सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है, which of the following case the carbocation first is less stable. अब ध्यान से देखो, यहाँ बेंजीन है तो बेंजीन से रिजोनेंस तो ज्यादा फेवरेबल, तो भैया ये तो मोर स्टेबल हो गया, यानी ये आपका आंसर नहीं हो सकता। यहाँ रिजोनेंस हो रहा है और यहाँ एस पी थ्री आ रहा है, इसका मतलब ये जीतेगा, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता। यहाँ है परपेंडिकुलर और यहाँ है थ्री अल्फा। याद करो अब पाम हो गया, क्योंकि हमने सीखा था कि अगर एक ही कार्बन पे पाई बॉन्ड के साथ कुछ भी आ जाए तो परपेंडिकुलर कहलाएगा। और ये आपको पता ही है कि यहाँ तीन अल्फा और यहाँ एफ का कौन सा इफेक्ट है, माइनस आई, तो डेल्टा पॉजिटिव बना होगा। ऑफकोर्स इस समय तो यही जीतने वाला, बिकॉज उसके पास अल्फा ज़्यादा है उससे। तो रूल के हिसाब से आपका आंसर क्या आएगा बेटा, सी। ये चीज़ आपको पता है ना कि जिस कार्बन के पास पाई बॉन्ड होता है उसका केटायन परपेंडिकुलर 90 डिग्री पर होता है, और उस केस में कभी रिजोनेंस पॉसिबल नहीं है। ये जो क्वेश्चन तुम्हारे सामने अवेलेबल है, सेपरेशन की बात पूछ रहे हो, क्या दिया है बेटा, रिएक्ट विथ NaOH। अब याद करो NaOH के साथ बहुत बेसिक सा फंडा होता है कि अल्कोहल इससे रिएक्शन नहीं करता, पर फिनॉल और कोई भी एसिड कर सकता है। और जब ये कहानी सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ करोगे तो आपको बता दूं अल्कोहल भी नहीं करेगा, फिनॉल भी नहीं करेगा, पर कोई एसिड कर सकता है। और फिनॉल पे अगर आपने कोई NO2 ग्रुप लगाते हुए कर दिया तो वो रिएक्शन कर सकेगा।
इसमें तो आर्ग्यूमेंट ही मत करना, एन एच, एन ए और एन एन एच टू में तो बात कर लेंगे, क्योंकि यहाँ सब जगह ऑक्सीजन लगा हुआ है, ध्यान से देखो। अब हमको पता है क्योंकि ये अल्कोहल है तो इसका मतलब इसके अंदर तो रिएक्शन नहीं करेगा पी, ठीक है, तो ना पी करेगा ना क्यू करेगा। पर आपको पता है आर एस टी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ जो माइनस बनेगा वो 2.1 वाला है, इलेक्ट्रॉन बहुत रिएक्टिव होता है, और यहाँ जो बनेगा वो 3.3 वाला है। तो रूल के हिसाब से आपका एनायन जहाँ फेवरेबल होगा वो रिएक्शन करेगा। इसका मतलब अल्कोहल के साथ पी और क्यू तो नहीं कर सकते। जब फिनॉल की बात करोगे तो पी तो कर सकता है, बिकॉज मैंने मेंशन किया पी तो कर रहा है, क्योंकि इसका एनायन डीलोकेलाइज तो हो ही सकता है कम से कम। इसका मतलब पी आएगा पर क्यू नहीं आएगा, और आगे आएगा पता है पी आर एस टी आना ही है। अगर आपके पास एन ओ टू ग्रुप लग गया यानी माइनस एम ग्रुप लग गया तो दिमाग मत लगाओ, उस समय तो आपका आंसर सब कुछ आएगा P Q R S T, और यहाँ भी क्या आएगा बेटा P Q R S T. तो बहुत सिंपल सा फंडा है इस कहानी के अंदर, जिसके थ्रू आप आंसर को इमेजिन कर सकते हो, क्योंकि कुल मिला के इसका मतलब ये होता है बच्चे, आपका एनायन जहाँ है और जब एच प्लस निकलने के बाद बनेगा वो पहले से ज़्यादा स्टेबल है। ऑफकोर्स फॉरवर्ड तभी जाओगे ना जब आपका प्रोडक्ट ज़्यादा स्टेबल होगा, से कॉमन सेंस। ओके, देखिए क्या होगा बेटा, for the given two compound first is more acidic than second. आपको पता है ना ये एनओ टू आउट प्लेन जाए, बिकॉज हम अभी थोड़ी देर पहले ये स्टेटमेंट दे रहे थे। क्या दे रहे थे भैया कि अगर स्टेरिक क्राउडिंग हो, स्फेरिकल ऑप्शन के रूप में अगर कोई ऑप्शन अवेलेबल हो तो जो एस पी टू होगा वो आउट ऑफ प्लेन जा सकता है। आउट ऑफ प्लेन जाने का मतलब रिजोनेंस खत्म के लिए इंडक्टिव लगेगा। पर जब यही कहानी आप किसी लीनियर शेप के लिए करोगे तो आपको ध्यान रखना है कि लीनियर इस फॉर्म में रहेगा और लीनियर में पंगा नहीं है, इसमें स्टेरिक क्राउडिंग का इफेक्ट ही नहीं होता क्योंकि वो मिनिमम कंडीशन में तो माइनस एम इफेक्ट लगेगा। तो इस हिसाब से पूछा है for the given compound first is more acidic, गलत बोल दिया क्योंकि यहाँ पे तो माइनस एम इफेक्ट लग ही नहीं रहा है, इसलिए माइनस एम यहाँ लगा तो आंसर पलटी मारेगा। Due to presence of C H three group at ortho position N O two, the plane of N O two deviate with respect to plane of ring. Of course deviate हो रहा है, पर यह भी तो बताना पड़ेगा कि जब कोई चीज डेविएट होती है, जब कोई चीज आउट ऑफ प्लेन जाती है तो आउट ऑफ प्लेन जाने से आपका रिजोनेंस लॉक हो जाता है, और जब रिजोनेंस नहीं होगा तो केवल इंडक्टिव इफेक्ट लगेगा, बिकॉज रिजोनेंस की पहली शर्त होती है पी ऑर्बिटल पैरेलल होना चाहिए। तो आउट ऑफ प्लेन जाने से आप एनायन को लेस स्टेबल कर पाओगे, बिकॉज आपका जो माइनस रिजोनेंस करके यहाँ पहुंचना था वो रिजोनेंस ये एक्सेप्ट नहीं करने को तैयार नहीं। तो जब रिजोनेंस नहीं तो कहानी वैसे ही खत्म हो गई बच्चे।
अगला क्वेश्चन देखिएगा इस कहानी के लिए, क्या क्वेश्चन है बच्चे, is more basic than this. याद करो ये तो एमाइड रिजोनेंस कर रहा है, तो जो रिजोनेंस कर रहा है वो तो वीक बेस ही कहलाएगा। नाउ यहाँ जो लोन पेयर है लोकलाइज है, क्योंकि आपको शायद याद आ जाए ब्रैग्स रूल, याद आ रहा है ब्रैग्स रूल, ब्रिजहेड पोजीशन पर, ब्रिजहेड पोजीशन पर आप ऐसा नहीं कर सकते, मतलब यहाँ पाई बॉन्ड बना के प्लस बना नहीं सकते, नॉट एग्जिस्ट। इसका सही मतलब ये कि अपन का लोन पेयर क्या है, लोकलाइज। तो जब लोकलाइज है इसका मतलब रिजोनेंस नहीं है, तो वो अच्छा बेस होना चाहिए। तो more basic, of course more basic होगा। फिर क्या पूछा है, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन और nitrogen in compound first does not participate in resonance. तो यही तो सही बात बोलना चाहते हो, इसका मतलब ये इसकी सही बात बोल रहा है। अच्छा, क्वेश्चन को पढ़ने के बाद अटेम्प्ट करने के बाद एक डाउट और आना चाहिए मेरे हिसाब से कि सर जब मैंने इसमें H प्लस जोड़ा तो H प्लस जोड़ने पर तो पॉजिटिव बनेगा ना। Yes, that's very important question. पर बेटा जो पॉजिटिव तुम ये बना रहे हो उस नाइट्रोजन का हाइब्रिडेशन sp3 है और ब्रैग्स रूल sp2 पे लगता है। एक्चुअली पाई बॉन्ड नहीं बना सकते, पॉजिटिव बना सकते हो। कुछ बच्चे गलती से दिमाग में क्या रखते हैं, सर ने बोला इन पे पॉजिटिव नहीं, बेटा स्टेटमेंट गलत है। ब्रैग्स रूल ने ये बोला था कि ब्रिजहेड पर पाई बॉन्ड मत बनाना, sp2 नहीं हो सकता। समझ में आ रहे हो? ये एग्जिस्ट करेगा भाई ये तो। अच्छा पहले भी sp3 था, तो जब पहले से sp3 था बाद में फिर sp3 बना, तो कहाँ दुनिया लुट गई भाई, वो तो स्टेबल फॉर्म में रहेगा ना। तो पॉजिटिव का मतलब मत बेवकूफ बनना, ब्रैग्स रूल का मतलब है ब्रिजहेड पर पाई बॉन्ड नहीं होना चाहिए। अगला देखिए क्या पूछा है, guanine is a proton sponge. आपको बता दूँ पहले तो ये सीखो ग्वानिन ग्रुप कौन सा होता है। जब आप ग्वानिन ग्रुप की बात करोगे तो भैया यहाँ भी लोन पेयर, यहाँ भी लोन पेयर, ये भी प्लस एम, ये भी प्लस एम, तो यहाँ पे दो दो बार माइनस बनेगा, तो दैट्स स्ट्रॉन्गेस्ट ऑर्गेनिक बेस। तो ये तो हमको पता अच्छी तरह से कि that's a very important concept. Carbon stability की बात करें तो ऑफकोर्स बी ऑप्शन में ये चीज ध्यान रखोगे, कार्बन स्टेबिलिटी के अंदर अगर आपके पास यहाँ ऑप्शन अवेलेबल है तो क्लोरीन के पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है जो फ्लोरीन के पास नहीं है, तो उससे पंगा क्या होगा, इनके बीच इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन प्रॉब्लम करेगा। Alkyne is more acidic, of course C alkyne ज्यादा एसिडिक क्यों होती है, तो क्योंकि हमको पता है उसका हाइड्रोजन क्या है, बोलो sp, किससे, एल्कीन से, क्योंकि हमें ये भी पता है कि एल्कीन वाला होता है क्या भैया sp2, 3, ये आपका है 2.75, ये आपका है 3.25। तो भैया इलेक्ट्रॉनिक का फायदा उठाइए और एसिडिटी के हिसाब से ऑफकोर्स ये जीतेगा क्योंकि ये एरोमेटिक बनने वाला है और ये बनेगा एंटी एरोमेटिक, तो भैया ऑफकोर्स वो पहले फेवरेबल होगा। अब पूछा है guanine is a proton sponge, 3 equivalent structure of conjugate acid, तो भैया ऑफकोर्स यही इसका सही आंसर आना चाहिए मेरे हिसाब से।
यस और नो। अगला कार्बन स्टेबिलिटी का आंसर क्या है? तो भैया इसके पास वैकेंट क्या बोला था अभी, d orbital, due to S character, due to d orbital resonance, तो ये भी सही आंसर आ रहा है। एल्काइन इज मोर एसिडिक क्यों? तो due to S character of central atom, yes. Due to formation of aromatic anion, no. Stability of conjugate base due to more the number of equivalent resonating structure. तो एल्काइन इज मोर एसिडिक देख के हम ये इमेजिन कर सकते हैं भाई, क्या इमेजिन कर सकते हैं कि आपके पास केवल ड्यू टू सेंट्रल एटम का नाटक होगा। अब जो अगला एग्जाम्पल है क्यों ऐसा होगा, तो देखो इसकी आंसर आ रही है फाइव इक्विवेलेंट, तो option B cancel. Due to S character of central atom वो भी गड़बड़ है, डी ऑर्बिटल इसमें है ही नहीं। Due to formation of aromatic anion तो ये सही आएगा। और stability of conjugate base due to more number of equivalent answer, yes, इसलिए इसके अंदर एक की जगह दो ऑप्शन, तो आपका आंसर आना चाहिए P R Q S T. Check कर लेते हैं, यस, तो हम परफेक्ट जगह पर हैं। सिंपल सी बात है, रीजन पूछा गया है भाई, तो जिसमें ज़्यादा हमने पढ़ रखा एसिड वो होता है जिसका एच निकलने के बाद जो एनायन बनता है वो स्टेबल होना चाहिए। देखो बेटा जो क्वेश्चन के सामने दे रखा है, which the following is the correct order of acidic strength, इसका सही मतलब है कि आपका एनायन पहले से रिएक्शन कर रहा है नहीं कर रहा है। तो भैया ये तो हमको पता, देखो जैसे ये एग्जांपल देखा, ये पहली बात तो क्वेश्चन का मतलब क्या, देखो यहाँ पे जो चार्ज है लोकलाइज, यहाँ से जो आप बनाओगे वो डीलोकलाइज, यानी ये फिसिबल होना चाहिए। सोडियम बाइकार्बोनेट से आप जब रिएक्शन करोगे तो याद करो this is the theme of cross conjugation, क्योंकि आपके पास दोनों ऑप्शन अवेलेबल हैं, इधर भी जाएगा इधर भी जाएगा, और ये रिएक्शन करेगा तो यहाँ जो माइनस बनेगा वो इफेक्टिव तरीके से फिसिबल रिजोनेंस करेगा, तो वो फॉरवर्ड जाना चाहिए। अब ये जो ऑप्शन है यहाँ पे माइनस लोकलाइज है, याद करो, और जब तुमने सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्शन करके ये बनाने की कोशिश करी, इसका मतलब ये आपका जो ओ ओ सी ओ एच है ये ऑक्सीजन से ऑक्सीजन रिजोनेंस कर रहा है, इसका मतलब ये भी सही जा रहा है, बिकॉज हम चार्ज को ऑक्सीजन से कार्बन से ऑक्सीजन पे ऑक्सीजन लेके जाएंगे तो फेवरेबल सिचुएशन होगी, इसका मतलब बैकवर्ड नहीं जाना चाहता। ये तो फिसिबल रिएक्शन की बात हो गई। Now which the following is the correct order of acid strength. तो बेटा देखो इसका नाम तो एसिड है, वो तो जीतेगा ही जीतेगा, बिकॉज यहाँ पे बनेगी इक्विवेलेंट आर एस तो जीतेगा। यहाँ जो बनेगा वो जाएगा एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन में, तो ये भी जीतेगा। एच टू सी ओ थ्री में जाएगा भले रिजोनेंस में, पर ध्यान से देखो यहाँ ओ टू ओ में फिफ्टी फिफ्टी का पंगा होगा, और फिनॉल वाला जो होगा वो तो ऑक्सीजन से कार्बन जाएगा। तो इस चारों कॉन्सेप्ट में सबसे पहले ये तो समझ में, वैसे भी इसका नाम कार्बोनिक एसिड है, phenol is a least acidic, तो फिनॉल बीच में तो आ ही नहीं सकता, आई थिंक फिनॉल लास्ट में जाना चाहिए। और इन दोनों में कार्बोलिक एसिड और दो एन ओ टू वाले में तो पक्का दो एन ओ टू वाला पहले जीतेगा, बिकॉज इसका ऑक्सीजन दोनों एन ओ टू के दो दो ऑक्सीजन तक जा सकता है, मतलब एक तरीके से वो तीन ऑक्सीजन तक का सफर कर सकता है। इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि भैया ये वाला कार्बोनिक एसिड से ज्यादा प्रेफरेबल होना चाहिए।
ठीक है, एक NO2 में पीछे जाता है, पर दो NO2 या तीन, तीन NO2 वाले का तो नाम ही पिक्रिक एसिड है यार, वो तो इससे भी आगे चला जाएगा। तो जिसका मतलब ये कि जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे होते हैं उतना एसिडिटी बढ़ती है। तो दो NO2 होने पर आप कार्बोनिक एसिड से आगे जाओगे, अगर एक होगा तो पीछे जाओगे। दैट्स अ वेरी फंडामेंटल छोटी सा बेसिक का एसिड बेस का कंसेप्ट है भाई। अगला क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है, क्या पूछा, which of the following compound does not react with sodium bicarbonate. भैया Na sodium bicarbonate is base जो कि ऑक्सीजन से ऑक्सीजन रिजोनेंस करा, अच्छी बात है, हमें पता ही है। अब चेक करो, पहला एग्जांपल फिनॉल है और हमको पता है कि फिनॉल अगर जाएगा तो ऑक्सीजन से कार्बन जाएगा। प्रैक्टिकली यही वाला आपका आंसर, ये रिएक्शन नहीं कर सकता। पर अगर यहाँ माइनस बना तो वो एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन करके जाएगा तो भाई ये रिएक्शन कर सकता है। यहाँ जो माइनस बना वो रिजोनेंस करते हुए ऑक्सीजन तक जा सकता है तो ये भी चलेगा। और एसिड तो जाता ही जाता है बिकॉज इसमें तो बनेगा ऑक्सीजन से ऑक्सीजन। तो कुल मिला के हमें पता है फिनॉल रिएक्शन नहीं करता, यानी अपन का आंसर क्या आना चाहिए बेटा, आगरा आना चाहिए, बिकॉज हमें ये पता है कि ऑक्सीजन वाला पार्ट अगर ऑक्सीजन से कार्बन जा रहा है, जो ऑलरेडी ऑक्सीजन से ऑक्सीजन है वो ऑक्सीजन से कार्बन क्यों जाना चाहेगा भाई। अगला क्वेश्चन के सामने दे रखा है, क्या पूछा है भैया, विच कौन सी फिजिबल रिएक्शन है। तो क्या आपको लगता है कि सोडियम बाइकार्बोनेट ऑफ कोर्स कि यहाँ ओ से चार्ज जा रहा था डीलोकलाइज होने के लिए और यहाँ पे इफेक्टिव तो पक्का है जीतेगा। भैया यहाँ से ये ऑलरेडी ऑक्सीजन पे था, नाइट्रोजन पे तो नहीं जाना चाहिए बिकॉज एन पर जाएगा तो अनस्टेबल, बिकॉज हमें पता है 3.5 से 3 तो अलाउ नहीं करूंगा। यहाँ पे फिनॉल पे तो भैया ये ऑक्सीजन से कार्बन जाता है और ये ऑक्सीजन से ऑक्सीजन है तो ये भी फॉरवर्ड नहीं जाना चाहिए। और यहाँ पे ये भी माइनस है और ये भी माइनस ही है, पर इसका कौन सा इफेक्ट लेगा, माइनस एम और माइनस है, तो ऑफकोर्स ये इससे ज़्यादा स्टेबल है तो फॉरवर्ड जाना चाहिए। पूछा क्या है, कौन कौन फिसिएबल है, यानी कौन कौन रिएक्शन फॉरवर्ड जा सकता है। तो भैया फिर आपका आंसर क्या आना चाहिए बच्चे, आगरा और दिल्ली। अगला क्वेश्चन क्या पूछा, select the number of compound in which deprotonation gives aromatic anion. तो ध्यान से देखो, अगर मैं इस कहानी को डी प्रोटोन बार्बिट्यूरिक एसिड को अगर मैं यहाँ पे एनायन बना दूं तो एनायन बनाने के बाद, और बाकी आपको पता है रिजोनेंस करना अगर आपको आता है तो रिजोनेंस करने के बाद भैया तुम अपने आप को एरोमेटिक में कन्वर्ट कर सकते हो कुछ इस तरीके से। ये देखो, यानी एरोमेटिक है, पर क्या आप यहाँ कर पाने की कोशिश कर सकते हो, क्या इस कहानी में पॉसिबल है? पूछा क्या है बेटा, select the number of compound which deprotonation gives a aromatic anion. ध्यान से देखो, यहाँ बेवकूफ बनाया जा रहा है, इसके पास भी एच अवेलेबल है। अगर ये इधर, ये इधर और ये इधर चला जाए तो ध्यान से देखो क्या होगा, this one, this one, this one, यहाँ भी ओ एच, यहाँ भी ओ एच, यहाँ भी ओ एच, और यहाँ आपके पास मिला something like this O H and this O H. तो भैया ये आपका बन गया 6 pi electron, that's also aromatic.
ये आगे जाके सीखोगे, एक नेम है ये। तो जब आप इसमें टोटोमर करोगे और इसमें टोटोमर करोगे तो भाई ये भी ईमानदारी से क्या बन जाएगा बोलो, एरोमेटिक। और ये तो ऑलरेडी एरोमेटिक है ही, क्योंकि इसमें जब आप टोटोमर करते हो तो आपको एरोमेटिक बनता है। कुल मिला के इन सबका टोटोमर फॉर्म स्टेबल हो रहा है, इसलिए ये सबके सब क्या कहलाएंगे बेटा, एरोमेटिक। उसमें से खास करके बार्बिट्यूरिक एसिड, इसका ही डेरिवेटिव स्लीपिंग पिल्स में, नींद की गोलियों में यूज किया जाता है, फ्यूचर में आएगा। अगला देखिएगा बेटा, डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी। अब आपको पता है कि ये अपना प्लस इफेक्ट होगा तो ये आंसर देगा, ये भी प्लस इफेक्ट आंसर देगा। और यहाँ पे आपको बता दूं दो दो प्लस एम है, वैसे भी ग्वानिन ग्रुप है, सबसे पहले थर्ड जाना चाहिए, तो थर्ड पहले आ ही रहा है, इसको ग्वानिन ग्रुप बोलते हैं। नाउ बाकी दो में क्या कंपेयर करोगे तो देखो यहाँ भी प्लस एम है, यहाँ भी प्लस एम है, पर इसके पास इधर दो कार्बन इधर एक कार्बन है, क्योंकि हमें यहाँ से डोनेट करना है एक्चुअली। यहाँ भी आपका माइनस है पर इस साइड एक ही कार्बन है, तो यहाँ अगर माइनस आई लगाओगे तो खींचने की पावर ज़्यादा हो जाएगी, तो डोनेट करने की पावर यहाँ पे हो जाएगी कम। और दो कार्बन है तो आप बोल सकते हो प्लस आई ज़्यादा है या माइनस आई कम है, कुछ भी बोल दो। यानी यहाँ पर डेंसिटी कंपेटिवली थोड़ी इससे ज़्यादा होगी, यानी आपका आंसर सिंपल से आंसर के रूप में आएगा अबाउट दिस ओनली। कुल मिला के हमें पता है कि अगर एनायन कैरेक्टर बन रहे हैं उसके आसपास कोई अच्छा डोनर साइड है तो फेवरेबल हो जाएगा, और इलेक्ट्रॉन ड्रॉइंग हुआ तो वो अनफेवरेबल हो जाएगा। अगला क्या पूछा बेटा, consider basicity of the following compound. पहला एग्जांपल क्या है, हम सब जानते हैं, पहला एग्जांपल है एनिलीन जो कि रिजोनेंस कर रहा है। अगला क्या लिखा है, पैरा नाइट्रो एनिलीन, तो भैया ये आपका एनिलीन ग्रुप है, और यहाँ अगर आपने एनओ ग्रुप लगा दिया यानी माइनस एम ग्रुप लगा दिया तो डी लोकलाइज होगा, और डी लोकलाइज होके वो तो अनफेवरेबल हो जाएगा। अगला लिखा है पैरा मिथॉक्सी एनिलीन, तो भैया ये आपका एन एच टू ग्रुप है, और यहाँ अगर आपने ओ पर सी एच थ्री लगा दिया, कौन सा इफेक्ट है, प्लस एम, एनायन एनायन बनाएगा तो इसके बीच इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होगा, और जो रिपल्शन करता है वो सिस्टम उतना ही अनस्टेबल होता है। और शायद अगला एग्जाम्पल जो दे रखा है, this is also para methyl aniline, इसका मतलब आपके पास यहाँ प्लस एच इफेक्ट है, एनायन कैरेक्टर आएंगे तो ये रिपल्शन करेंगे, ये भी अनस्टेबल। पर हमें ये पता है कि प्लस एम और प्लस एच में पहले कौन जाता है भैया, प्लस एम जाता है, यानी पहले थर्ड आना चाहिए फिर फोर आना चाहिए, उसके बाद फर्स्ट सेकेंड सबसे लास्ट। एक्चुअली पैरा नाइट्रो ने सेकेंड लास्ट आना चाहिए, माइनस एम इफेक्ट है। लकीली सेकेंड ऑप्शन एक ही है, बाकी तो ऐसे सेट हो गया। मतलब हमेशा बोलो सबसे स्ट्रॉन्ग सबसे वीक, गेम सेट है, आपका आंसर फटाक से आ जाएगा बेटा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन पूछा है इसमें से कौन सा लिस्ट बेसिक है, तो भैया ये वाला लोन पेयर तो रिंग करंट में चला गया, और हमको ये अच्छी तरह से पता है कि अगर कोई रिंग करंट में चला गया तो वो वीकेस्ट बेस कहलाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप जाओगे तो एनायन तो बेसिक कैरेक्टर बढ़ जाएगा, यहाँ पे भले जाएगा पर ये एरोमेटिक या रिंग करंट में नहीं जा रहा है, और यहाँ पे तो चार्ज लोकलाइज है, इसका मतलब पक्का आपका आंसर ए के लिए आना चाहिए। अगला क्या पूछा है, मुझे तो फॉलोइंग इज मोस्ट बेसिक, तो भैया लोकलाइज तो ये भी है, लोकलाइज तो ये भी है, लोकलाइज तो ये भी है और लोकलाइज तो ये भी है, पर यहाँ गलती से लोकलाइज के साथ साथ क्या हो रहा है बोलो, इलेक्ट्रॉन रिपल्शन, और रिपल्शन क्या होता है बोलो, अनस्टेबल की निशानी, और जो अनस्टेबल होगा तो वो डोनेट जल्दी करेगा, सिंपल सा फंडा। इसलिए लोकलाइज लोकलाइज से आंसर नहीं आएगा, इसका आंसर आएगा जितना लोन पर रिपल्शन उतना सिस्टम अनस्टेबल। देखिए एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है, बेसिसिटी होता है फॉलोइंग कंपाउंड पूछा है कौन पहले जीतेगा, तो क्या आपको लगता है कि ये तो एमाइड है वीक बेस होगा, ये वाला ग्वानिन पार्ट है ये लोकलाइज होने से अच्छा बेस होना चाहिए, उसके सिवा ये वाला भी क्या है बोलो डी लोकलाइज, पर यहाँ आउट ऑफ प्लेन चला जाएगा बिकॉज ऑफ स्टेरिक क्राउडिंग, तो ये भी एक तरीके से लोकलाइज होगा। Now the problem will be पहले किसको जीता है, तो भाई पहले तो एमीन से पहले तो ग्वानिन एमिडिन टाइप होता है, तो पक्का पहले ए आना चाहिए, पहले तो आएगा ए, उसके बाद ये लोकलाइज और ये डी लोकलाइज, सबसे लास्ट में आना चाहिए सी, तो लकीली सबसे आगे ए और सबसे लास्ट में सी एक ही ऑप्शन है, क्योंकि हमको पता है इसमें एक तरीके से प्लस एम इफेक्ट है और एमाइड के अंदर कौन सा इफेक्ट है, माइनस एम, तो पहले हारेगा। इन दोनों में पता ही आउट ऑफ प्लेन गया तो आउट ऑफ प्लेन का मतलब होता है लोकलाइज, और जो रिजोनेंस करेगा वो क्या होगा, डी लोकलाइज। तो पक्का आपका आंसर क्या आना चाहिए भैया, बॉम्बे आना चाहिए। This is all about the complete exercise. Have a good day, bye bye.